Hello students, I am Savita Gupta, language instructor. Welcome in Learn with Savita. तो आज हम Class IX की supplementary reader, English supplementary reader Moments के का जो चैप्टर है thelostchild, इसका अनुवाद हम इसमें देखेंगे। तो आप देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं लेखक का परिचय क्या है। तो इस लेसन thelostchild के लेखक हैं Mulk Raj Anand. Mulk Raj Anand was an Indian writer in English. तो ये एक इंडियन राइटर हैं और ऑफ कोर्स थे, और ये इंग्लिश में लिखते थे। बॉर्न दिसंबर ट्वेल्थ नाइनटीन फाइव, इनका जन्म 12 दिसंबर 1905 में हुआ था, पेशावर, नाउ इन पाकिस्तान, पेशावर में, जो कि अब कहाँ है, पाकिस्तान में। Died September 28, 2004, Jehangir hospital, Pune. और पुणे के जहांगीर हॉस्पिटल में इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली थी। Notable work Coolie and Untouchable. तो अंग-, अंग्रेजी में लिखते हुए भी इन्होंने देश की अपनी मूल समस्याओं को नहीं भुलाया। चाय के बागानों में काम करने वाले और अछूतों को अपने लेखन का विषय बनाया और, अ, इसी कारण से इन्होंने के जो दो नोबल वर्क जो हैं वो क्या हैं, कुली और अनटचेबल हैं। तो उनका जो ये दृष्टिकोण है, यही दृष्टिकोण ही उन्हें प्रेमचंद्र जैसे महान साहित्य, साहित्यकारों के श्रेणी के समकक्ष ले आता है। और उनको अपने इस काम के लिए जिन पुरस्कारों से पुरस्कृत किया गया वो हैं पद्म भूषण, जो 1967 में मिला, और साहित्य एकेडमिक अवार्ड जो कि 1952 में मिला। ये दो पुरस्कार इनको इनके साहित्यिक सेवाओं के लिए दिए गए। नेक्स्ट के, अ, thelostchild. अगर इस स्टोरी को मैज्ञान, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो बच्चे माँ-बाप से प्यार करते हैं, फरमाइशें करते हैं, पूरी ना होने पर उनसे लड़ते झगड़ते हैं, रूठ जाते हैं और कभी-कभी तो घर छोड़ के भी भाग जाते हैं। लेकिन बाहर जाकर उन्हें क्या मिलता है? उन्हें तो वही लाड़ प्यार करने वाले, डांटने वाले, मारने वाले माँ-बाप भी, माँ-बाप ही चाहिए होते हैं। तो ये जो बात है ये हर उम्र के लोगों पर बिल्कुल सटीक बैठती है। बेटा 5 साल का हो या 50 साल का हो, उसे अपने सिर पर माँ-बाप का साया चाहिए होता है।
दूसरे चाहे कितना भी आपको कर लें, लेकिन माँ बाप माँ बाप होते हैं। माँ माँ बाप से बिछुड़ते ही बच्चे संसार के माया जाल में खो जाते हैं। तो इसी थीम पर ये स्टोरी thelostchild लिखी गई है, जो बिल्कुल दिल को छू लेने वाली स्टोरी है। जैसे जैसे हम स्टोरी में आगे बढ़ते हैं, सारे दृश्य आँखों के सामने सजीव हो, होने लगते हैं। ऐसा लगता है कि मानो एक फिल्म चल रही है हमारे आँखों के आगे। और यही सफलता होती है एक लेखक की, जो अपने रीडर को बांध करके रखता है। तो चलिए शुरू करते हैं स्टोरी अपनी। The story is set in spring season. शीत ऋतु के बाद बसंत उत्सव का समय है। गांव के बाहर मेला लगा हुआ है। At the end of the winter, people is out in their houses in colorful dresses to go to enjoy the spring fair. रंग बिरंगे नए नए कपड़े और नई नई पगड़ी में सज धज कर लोग अपने अपने घरों से बाहर निकल कर के मेला देखने और उसे एंजॉय करने के लिए जा रहे हैं। तो आपने भी मेला देखा होगा, कितना एक्साइटेड फील करते हैं आप मेला के नाम से। Some of the people were walking on foot in crowd towards the fair in a cheerful mood. काफ़ी लोग, काफ़ी कह लें तो 90% लोग ऐसे हैं, 85 टू 90% लोग ऐसे हैं जो अपने अपने गांव से झुंड बना करके पैदल ही आ रहे हैं, एक दूसरे से बातें करते, हंसते, खिलखिलाते, मस्ती करते हुए, और ये सब मेले की ओर बढ़ रहे हैं। Some of them were going to the fair on their horses, और इनमें से कुछ जो कि बाहैसियत हैं अपने घोड़ों पर आ रहे हैं, while some of them were travelling in their bullock carts. तो कुछ और ज़्यादा हैसियत वाले हैं जो कि अपने परिवार को बैलगाड़ी में या छकड़ा गाड़ी, गाड़ी में बिठा करके आगे आ रहे हैं और मेले की ओर बढ़ रहे हैं। A child was also going to the fair with his parents. इन्हीं लोगों के भीड़ में एक छोटा बच्चा भी अपने माता-पिता के साथ मेला देखने निकला। His parents used to call him back as he was left behind, attracted by the roadside shops. तो जैसे ही ये गांव से बाहर निकलते हैं, सड़क के दोनों किनारों पर तरह-तरह की दुकानें लगी होती हैं, है ना। तो ये बच्चा क्या है, रुक करके उन दुकानों को देखने लगता है, है ना। दुकानें भले उसके काम की नहीं हो, बर्तन की दुकानें हों, कपड़े की दुकानें हों, क्रॉकरी की दुकानें हों, कोई लेना देना नहीं है, लेकिन दुकान, उसके सामान, उसकी सजावट वो उसको बहुत आकर्षित करते हैं और वो वहाँ पर रुक करके देखने लगता है। माता पिता आगे बढ़ जाते हैं और फिर माता पिता पीछे पलट करके उसे आवाज़ देते हैं कि चलो हमारे साथ चलो। The child was attracted to the toys at various road side stall. ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसके काम की चीज़ें नहीं थी, बहुत सी दुकानें रोड साइड ऐसे ही लगी थी कि उनके ऊपर टॉयज़ भी मिल रहे थे। देखिए, खिलौनों की दुकानें भी लगी हुई थीं। His feet obedient to his parents' call, but his eyes kept on watching at the toys he wanted. ठीक है, तो आ, क्या होता है कि खिलौने की जो दुकानें हैं वो उस बच्चे को बिल्कुल चुंबक की तरह खींचती हैं। बिल्कुल वो मंत्रमुग्ध होकर खड़ा होकर के देखने लगता है और माता पिता की आवाज़ जब वो सुनता है, जब उनकी पुकार सुनता है, तब उसके पैर तो माता पिता की ओर बढ़ जाते हैं, लेकिन उसका दिल और दिमाग दोनों उन्हीं खिलौने में उलझा रहता है। वो मुड़ मुड़ करके दुकानों की ओर देखता रहता है, खिलौनों को देखता रहता है। The child was unable to suppress his desire for toys. उन खिलौनों को देखने, खरीदने और उनसे खेलने की तीव्र इच्छा को बड़े मुश्किलों से दबा पा रहा था। बच्चा था भाई, ऐसी इच्छा तो स्वाभाविक ही है। But his father's eyes grew red with anger. उसकी इच्छा, उसके मनोभाव को समझ करके उसके पिता ने गुस्से से लाल लाल आंखें तरेर करके उसे डराते हैं। The child understood the cold refusal. बच्चा भी समझ जाता है कि खिलौने उलौने तो मिलने वाले नहीं, डांट और मार ज़रूर मिल जाएगी, है ना। तो मुंह बनाते हुए वो सोचता है, पता नहीं ये बड़े लोग हम बच्चों की इच्छाओं को कब समझेंगे, और जब कुछ दिलाना ही नहीं लग रहता है तो मेले में क्यों लेकर के आते हैं। और but his mother became emotional. ये सोच करके वो आगे बढ़ जाता है। लेकिन बच्चे की माँ जो है वो सारी चीज़ों को देख रही थी, पूरी स्थिति को समझ रही थी। हो सकता है कि इन महंगे खिलौनों को अफोर्ड करना उनके बस में ना हो। माँ का दिल है, हमेशा बच्चे के लिए ममता से भरा रहता है। वो एक सॉफ्ट नज़र बच्चे पर डालती है। She gave her finger to the child to hold and with love she tried to Divert his attention from toys. Divert यानी हटाना, है ना, अटेंशन यानी ध्यान, कहाँ से? खिलौनों से। ओके, तो वो बड़े प्यार से अपनी जो उंगली है वो बच्चे को थमाती है और आसपास के प्राकृतिक दृश्यों की छटा में उलझा करके आसपास फैले हुए सरसों के फूलों में उसका ध्यान उलझा करके खिलौनों से उसका ध्यान हटाने की कोशिश करती है। It was a vast yellow coloured field and it looks like melting gold. Melting gold यानी पिघला हुआ सोना। वो फैले हुए खेत, सरसों के फूले हुए पीले पीले फूलों की ओर इशारा करते हुए कहती है, देखो तो ज़रा इन खेतों को और इनमें खिले हुए सरसों के पीले फूलों को, क्या ऐसा नहीं लगता कि मानो पिघला हुआ सोना बह रहा हो या पीले कलर की एक कालीन बिछी हुई हो। A group of dragonflies and butterflies buzzed around, sucking the nectar from the flowers. फिर वो और बहलाती है, अरे उधर तो देखो कितनी सारी ड्रैगन फ्लाइज उड़ रही हैं, वहाँ देखो तितलियाँ भी उड़ रही हैं इन फूलों के ऊपर। जानते हो ये ड्रैगन फ्लाइज और तितलियाँ क्या करती हैं? हम्म, तो भाई ये तितलियाँ तो इन फूलों का रस पीती हैं, फिर ये अपने छत्ते में जाती हैं, वहाँ जाकर इनसे शहद बनाएंगी। अच्छा लगता है ना शहद मेरे बेटे को। तो इस तरह वो बच्चे को बहला फुसला करके उसका ध्यान जो है वो खिलौनों से बिल्कुल हटा देती है। बच्चा भी बहल जाता है। The child become cheerful again. Then after a few steps he became he saw attractive insects coming out of the soil. बच्चा सब कुछ भूल कर खुश हो जाता है। थोड़ा आगे चलता है तो एकदम से उसकी नज़र जाती है कि नीचे सड़क पर, सड़क तो थी नहीं, मिट्टी, मिट्टी में तरह तरह के कीड़े चल रहे हैं। और अब वो रुक रुक करके उन कीड़ों को देखने की कोशिश करने लगता है, उन्हें पकड़ने की कोशिश करने लगता है। He again became busy with them and left behind. और इन सब चक्करों में वो फिर क्या होता है, पीछे रह जाता है। फिर उसके पेरेंट्स उसको आवाज़ देते हैं। The parents called him to sit and have a rest near a well under the group of shady, uh, shady trees. चलते चलते काफ़ी देर हो गई थी, थकान भी लगने लगी थी, शायद हो सकता है उन्हें भूख भी लग रही हो। तो एक कुएं के पास झुरमुट उन्होंने देखा। झुरमुट यानी ढेर सारे सायादार पेड़ होते हैं जिनके अंदर थोड़ा छाया रहता है। तो वहाँ पहुँच करके पिता ने आवाज़ दे करके कहा कि हम यहीं थोड़ी देर आराम करते हैं और बच्चे को भी वहीं बुला लिया। The child ran and joined the parents. कुआँ और हरियाली देखकर बच्चा खुश हो गया और दौड़ता हुआ अपने पेरेंट्स के पास पहुँच गया। The child entered the sandy place. तो जैसे ही बच्चा पेड़ों के झुरमुट के पास पहुँचता है, he was surprised he was surprised by showering petals showering petals from the flowers of the tree. तो जैसे ही बच्चा पेड़ों की झुरमुट के पास पहुँचता है, वो देखता है कि फूलों से लदे पेड़ों से हवा के झोंके के साथ बरसती फूलों की पंखुड़ियों की बारिश। आश्चर्यचकित रह जाता है वो देख करके। ऐसा दृश्य तो उसने कभी अपने गांव में देखा ही नहीं था। He tried to catch the petals in his hand. खुश होकर के जोर जोर से हंसते हुए और उछल उछल करके हवा में ही उन पंखुड़ियों को पकड़ने की वो कोशिश करने लगता है। Suddenly he heard the cooing of the doves. और अचानक ही आ, उसके कान में कबूतरों की आवाज़ पड़ती है। ठीक है। Being attracted he started chasing the bird and petals fell from his hand. ठीक है, तो जैसे ही उसके कान में कबूतरों की आवाज़ पड़ती है, वो अपनी उछल कूद और फूलों के साथ के खेल को छोड़ करके पक्षी के पक्षी कहाँ से आवाज़ कर रहा है उस दिशा में वो चल देता है। और जैसे ही उसे वो पक्षी दिखाई देता है, हाथ में पकड़े उन पंखुड़ियों को फेंक करके वो पक्षी को पकड़ने दौड़ता है और अपने माता पिता को आवाज़ लगाता है कि देखो यहाँ पर डोव है। तो होता क्या है, the parents lifted the child and walk down a narrow twisting lane through which they crossed the mustard field and reached the fair. तो खेल कूद में उसके बार बार पीछे रह जाने के कारण काफ़ी देर हो रहा था, तो पिता ने उसको उठा करके अपने कंधे पर बिठा लिया और सरसों के खेतों से गुजरने वाली एक नैरो यानी कि बिल्कुल संकीर्ण और ट्विस्टिंग यानी घुमावदार पगडंडी से होकर वो मेले की ओर चल देते हैं।
There he saw a large crowd of the people, है ना, coming from all directions. Direction यानी दिशा, ठीक है। तो मेले के कुछ दूरी पर पहुँचने पर, चूँकि वो पिता के कंधे पर बैठा था, दूर तक दिख रहा था उसको, तो उसने देखा कि रंग बिरंगी पगड़ियों और कपड़ों में सजे धजे झुंड के झुंड लोग हर गांव से हर तरफ से मेले की ओर बढ़ रहे हैं। He became scared of the crowd, but at the same time he was attracted and excited to see the crowd also. तो इतनी विशाल भीड़, इसे देखकर तो वो डर गया, पर जहाँ एक ओर वो डर रहा था, वहीं वो भीड़ उसे आकर्षित भी कर रही थी, है ना। पूरे माहौल ने उसके अंदर एक अजीब सी उत्तेजना भर दी थी। तो देखिए यहाँ पर एक वर्ड यूज़ हुआ है, एक फ्रेज यूज़ हुआ है, स्केयर्ड ऑफ। तो ये क्या होता है, फिलिंग the blank में पूछा जाता है, स्केयर्ड के साथ हमेशा ऑफ यूज़ होता है, ये ध्यान रखिएगा। Next, at the entrance of the fair he saw the shop of his sweetmeat seller. अरे वाह भाई, हम तो मेले में पहुंच भी गए, पर ये क्या, जैसे ही मेले में अंदर जाते हैं देखता है वो बच्चा कि सामने मिठाई वाला अपना दुकान सजा के बैठा है। तरह तरह की मिठाइयाँ सफ़ेद और पीले वरक में लिपटी हुई मीठी मीठी प्यारी प्यारी मिठाइयाँ, गुलाब जामुन, रसगुल्ले, जलेबी, बर्फ़ी, इमरती और न जाने क्या क्या, इतनी मिठाइयाँ कि उनके नाम भी उसे नहीं मालूम थे। There were gulab jamun, rasgulla, jalebi and barfi, है ना, बर्फ़ी भी ख़ास है ना। He demanded for barfi in low voice. बच्चे माँ बाप के मनोभाव को कितना समझते हैं ये भी इस कहानी में बताया गया है। एंड वॉक्ड फर्दर, ठीक है। तो वो मिठाइयाँ ये भी चुंबक की तरह उसे अपनी ओर खींच रही थी। वो मिठाइयों को खाना चाह रहा था, इनका स्वाद लेना चाह रहा था, ठीक है। तो आखिरकार उससे नहीं रहा गया, तो उसने धीरे से कहा मुझे भी बर्फ़ी खानी है। पर वो जानता था कि मिठाई विठाई तो उसे मिलने वाली नहीं है, ठीक है। और उसे कहा जाएगा कि देखो तो कितना लालची है, कुछ भी दिखा नहीं कि बस खाना है इसको, हर समय खाना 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 और खाना है इसको। इसलिए वो धीरे से बोल करके आगे बढ़ गया।
Next he saw a shop of flowers selling gulmohar garland. तभी उसे फूलों की एक दुकान दिखाई दी। तरह तरह के रंग बिरंगे हर तरह के फूल उस दुकान पर थे और उन फूलों से बहुत ही आकर्षक मालाएँ भी बन करके लटकी हुई थीं। He again murmured for a gulmohar garland in low voice. उसकी भी इच्छा हो रही थी कि एक गुलमोहर की माला उसे मिल जाए तो वो अपने गले में डाल करके घूमे। तो धीरे से उसने बोला, लेकिन but he knew his demand would not be fulfilled, so he walked ahead. लेकिन वो जानता था, ये भी जानता था कि फूलों का कोई हार उसे मिलने वाला नहीं है, फूल जैसी चीज़ पर उसके पिता पैसे खर्च करने वाले नहीं हैं, इसलिए वो बड़बड़ाते हुए धीरे से आगे बढ़ गया। Then he was attracted by a balloon seller with different colours of balloons tied on the pole. तो थोड़ी दूर और चलने पर, थोड़ी दूर, थोड़ी और आगे जाने पर उसे रंग बिरंगे गुब्बारों को बेचता हुआ एक गुब्बारे वाला मिला। सारे गुब्बारे को उसने लकड़ी के एक डंडे के ऊपर बांध रखा था और रंग बिरंगे गुब्बारे आपस में मिल करके एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही आकर्षक इंद्रधनुषी छटा बिखेर रहे थे। अब वो बच्चा ही क्या जो गुब्बारों के लिए न मचले। He wanted to have one of those balloons, but he knew that they would say he was too old to play with them. So he walked ahead. तो आंखें तो उसके गुब्बारों पर से हट नहीं रही थीं, पर वो कुछ भी नहीं बोला, क्योंकि वो जानता था कि अगर उसने गुब्बारों के लिए ज़िद की तो उसे कस के झिड़की मिलेगी और उसे कहा जाएगा इतने बड़े हो गए, अब क्या तुम्हारी उम्र गुब्बारों से खेलने की है, चलो आगे चलो। बेचारा बच्चा चुपचाप मन समूस कर आगे बढ़ गया। Next he paused at a snake charmer playing his flute to the to a snake. तो स्नेक चार्मर यानी सपेरा, फ्लूट यानी कि बांसुरी, स्नेक यानी कि सांप। तो घूमते फिरते थोड़ा और आगे बढ़ने पर उसे एक सपेरा दिखा, स्नेक चार्मर दिखा, जो अपनी बीन के धुन पर सांप को नचा रहा था, ठीक है, और आसपास के लोग खुश होकर उसे पैसे दे रहे थे। The snake had coiled itself in a basket and raised its head out. एक सांप जिसने कुंडली लगा करके अपना शरीर बेत के बास्केट में रखा हुआ था और अपना फन बीन के धुन पर हिला रहा था।
Its neck was moving gracefully like a swan's. उसकी लंबी, उस सांप की लंबी चमकदार और चिकनी गर्दन किसी हंस के गर्दन की तरह खूबसूरत थी। But he knew he was forbidden to hear such unpleasant music, so he walked further again. तो इस पूरे माहौल से अलग हटकर जो चीज़ उसे सबसे ज़्यादा लुभा रही थी वो था उस बीन से निकलने वाली धुन। वो रुक कर उस संगीत का आनंद लेना चाह रहा था, लेकिन वो जानता था कि उसके घर के लोगों के लिए बीन की धुन संगीत नहीं है बल्कि एक कर्कश आवाज़ है। सांप जैसे खतरनाक प्राणी को लुभाने वाली आवाज़, और वे इस संगीत को वहाँ खड़े होकर के उसे बिल्कुल सुनने नहीं देंगे, फ़ौरन मना कर देंगे, इसलिए वो चुपचाप आगे बढ़ गया। लेकिन इसमें क्या होता है कि बच्चे के लिए माँ बाप डरते हैं। वो वहाँ पर बच्चे को इसलिए नहीं खड़े होने देना चाहते थे कि कहीं सांप बच्चे को नुकसान नहीं पहुँचा दे, लेकिन ये चीज़ बच्चे को माँ बाप बताते नहीं हैं और बच्चा इस चीज़ को समझ नहीं पाता है। Next, suddenly he saw a roundabout. It was full of men, women and children enjoying the ride. निराश होकर वो चुपचाप सिर झुकाए आगे की ओर बढ़ता जा रहा था। उसने अपने पेरेंट्स की ओर देखना भी उचित नहीं समझा और तभी अचानक उसकी नज़र झूलों पर पड़ी। झूले जिसमें बहुत से बच्चे बैठे हुए थे, महिलाएँ और पुरुष बैठे हुए थे, है ना। और झूला एक ऐसी चीज़ है जो कि बच्चे तो बच्चे बड़े भी इंजॉय करते हैं, है ना। तो सभी झूलों पर स्त्री पुरुष और बच्चे बैठे थे और जब तेज़ तेज़ झूला चल रहा था तो ज़ोर ज़ोर से वो चीख रहे थे, हंस रहे थे और झूले का आनंद ले रहे थे। He requested to have a ride. तो अब तो बच्चे को अपने आप को रोकना बहुत मुश्किल हो गया। एकदम से खुश होकर के वो बिल्कुल ज़ोर से बोला, बाबा मुझे भी झूले में बैठना है। लेकिन आश्चर्य, उसे कोई जवाब नहीं मिला। He but he didn't get any reply. He looked behind but there was no sign of his parents there. और तब अचानक वो पलट करके पीछे देखता है तो वो पाता है कि दूर दूर तक कहीं भी उसके माता पिता नज़र नहीं आ रहे हैं। वो झूलों के पास अकेला खड़ा है, लोगों की भीड़ है, लेक, लेकिन उसके माता पिता वहाँ नहीं हैं। The boy began to cry loudly. Tears started rolling down his cheeks. आसपास माता पिता को ना पा करके डर के मारे तो वो बच्चा जोर जोर से रोने लगा। उसके गाल आंसुओं से तरबतर हो गए। His face became convulsed with fear and began to run in all directions, knowing not where to go. डर के मारे वो अजीब अजीब तरीके से मुंह बना बना करके रोने लगा और जब उसे कुछ भी समझ में नहीं आया तो अपने माँ बाबा की तलाश में इधर से उधर भागने लगा। His turban became untied and his clothes became muddy. घबराहट में रोने और भागने के कारण उसकी पगड़ी खुलकर बिखर गई और धूल और मिट्टी से उसके पूरे कपड़े खराब हो गए। After some time his loud cries turned into mild sobs. काफ़ी देर तक रोने के बाद वो बच्चा थक गया, उसका गला सूखने लगा। थक हार करके एक ओर बैठ करके वो धीरे धीरे सिसकियां भर भर करके रोने लगा। He saw there so many people walking, talking and laughing. साथ ही आंसू भरे आंखों से वो चारों ओर इधर उधर देखता भी जा रहा था। मेले में चलते फिरते, हंसते, बातें करते लोगों से पूरा मेला भरा पड़ा था। But he was only searching for his parents. लेकिन ये जो मेला था तरह तरह के लोगों से तो भरा पड़ा था, लेकिन उसकी आंखें सिर्फ अपने माँ बाबा को ढूंढ रही थीं। Now he ran towards the temple through the legs of the people, calling out for the parents. तभी उसने देखा कि मंदिर की ओर लोग काफ़ी जा रहे हैं, वहाँ भीड़ है काफ़ी, तो उसे लगा शायद उसके माँ बाबा भी वहीं गए होंगे। तो भारी भीड़ से होकर वह लोगों के पैरों के बीच से होता हुआ अपने माँ बाबा को पुकारता हुआ मंदिर की ओर दौड़ लगा दिया। He was about to be crushed down under the feet, then a kind man lifted him up. भीड़ काफ़ी ज़्यादा थी और वो बच्चा भीड़ में लगभग कुचलने ही वाला था, तभी एक सज्जन व्यक्ति ने आगे बढ़ करके उसे अपनी बाहों में ऊपर उठा लिया। The man got the child out of the crowd. बच्चे को गोद में लिए लिए वो व्यक्ति भीड़ के बाहर आया। He asked him how he had reached there and where his parents were. भीड़ के बाहर उस बच्चे को ला करके उसके आंसू पोछा और उससे जानकारी निकालने लगा कि तुम कौन हो, क्या नाम है तुम्हारा, यहाँ कैसे आए हो, तुम्हारे साथ कौन कौन है, तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं। But the child wept bitterly saying, I want my mother, I want my father. लेकिन बच्चा सिर्फ सिसकियाँ भरता रहा, रोता रहा, कोई जवाब नहीं उसे समझ में आ रहा था। वो क्या जवाब दे उस व्यक्ति को। वो सिर्फ रो रो करके कहता रहा, मेरी माँ, मेरे बाबा। उसे सिर्फ अपने माँ बाबा चाहिए थे। The man took him up in his arms and tried him to make him cheerful. अब वो व्यक्ति भी परेशान हो गया, बच्चे को बाहों में उठाकर एक ओर ले आया और उसे बहलाने और खुश करने की कोशिश करने लगा कि कम से कम इसका रोना तो बंद हो, ये मुझे बताए तो सही कम से कम, है ना। He offered him all the things he wanted previously. तो उसे ले करके मेले में, वो गोद में लिए लिए मेले में चलने लगा। जब सांप वाला दिखा, जब गुब्बारे वाला दिखा, तो वो उन सारी चीज़ों को वो बोल रहा था लेने के लिए, लेकिन बच्चा सिर्फ अपने पेरेंट्स को ढूंढ रहा था, वो अपने पेरेंट्स से मिलना चाह रहा था। तो उस बच-, उस व्यक्ति ने काफ़ी कोशिश की। उसने कहा कि अच्छा देखो तो वहाँ पर कितना प्यारा सा झूला है, क्या तुम उस पर बैठना चाहोगे? नहीं मम्मा बाबा। Then अच्छा देखो तो एक सपेरा है, कितना प्यारा सांप नाच रहा है, वो सपेरा जो बीन बजा रहा है, सुनो तो सही उसकी धुन कितनी प्यारी है। लेकिन उस बच्चे ने कान बंद कर लिया। जब बलून वाला मिला तो उसने कहा देखो तो कितने प्यारे प्यारे बलून हैं, क्या तुम उससे उसको लेना चाहोगे? उसने हाथ के इशारे से मना कर दिया। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, या देखो फूल चाहिए तुमको, है ना, कितनी अच्छी खुशबू आ रहे हैं, ऐसा करते हैं कि एक माला ले लेते हैं और तुम गले में पहन लेना, है ना। तो बच्चे ने तुरंत मना कर दिया। Then फिर वो मिठाई की दुकान पे लग चला गया और उसने कहा भाई बहुत भूख लग रही, चलो ऐसा करते हैं मिठाई खाते हैं, मैं तो मिठाई खाऊंगा, तुम बर्फ़ी खाओगे क्या? बच्चे ने तुरंत दुकान की ओर से मुंह फेर लिया और ज़ोर ज़ोर से रोता रहा, I want my mother, I want my father, मुझे मेरे माँ माँ बाबा चाहिए, मेरे माँ बाबा कहाँ हैं, मुझे मेरे माँ बाबा के पास ले चलो, है ना। तो यहीं पर हमारे स्टोरी जो है वो अंत होता है। इस स्टोरी का अंत क्या है, मुल्क राज आनंद इस अंत को बताए बिना ही इस स्टोरी को फिनिश कर देते हैं। तो इस स्टोरी से क्या मोरल है इस स्टोरी का, हमें क्या शिक्षा मिलती है इस स्टोरी की, वो हम देखते हैं। This story tells us that one should understand that the most important part of a child's life is his parents. तो ये स्टोरी हमें ये बताती है कि एक बच्चे के जीवन में, चाहे वो बच्चा किसी भी उम्र का हो, उसके पेरेंट्स जो होते हैं वो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होते हैं। Parents should be respected, parents का सम्मान किया जाना चाहिए एंड वैल्यूड, और उनकी कीमत समझनी चाहिए, उनकी वक़्त, उनकी हैसियत को मानना चाहिए। Because without them we should be definitely lost. क्योंकि अगर माता पिता नहीं हैं तो हम ज़रूर खो जाते हैं। बच्चा माता पिता से बिछड़कर मेले में खो गया, और अगर बड़े हैं हम तो जब हमारे माता पिता नहीं रहते हैं तो हमें लगता है कि हमारे सिर से साया हट गया है, एक मजबूत दीवार हट गई है जो हमें सहारा दी थी। तो हमें अपने पेरेंट्स का रिस्पेक्ट करना चाहिए। This is the moral of the story. Summary अगर हम इस स्टोरी की देखें तो it is the story of a small child who get lost in a fair. ये उस छोटे बच्चे की कहानी है जो एक मेले में गुम गया है। Before losing he had been demanding different things like sweets, balloons, flowers, swings from his parents. तो मेले में जब वो घूमने गए थे तब उसने अपने पेरेंट्स से तरह तरह की चीज़ों की मांग की थी। मिठाई हैं, बलून्स हैं, फ्लावर्स हैं, झूले हैं, है ना, उसकी एक भी मांग पूरी नहीं हुई थी। But after being lost, when a stranger offered the same things, he refused, calling only for his parents. लेकिन जब वो गुम गया है और एक सज्जन व्यक्ति को जो कि अजनबी है उसके लिए उसको वो मिलता है, तो वो जब इन चीज़ों को ऑफ़र करता है देने के लिए, तो बच्चा कुछ भी नहीं लेना चाहिए चाहता है। उसे क्या चाहिए होता है? सिर्फ अपने पेरेंट्स चाहिए होते हैं। So the story highlights the bond of love and affection that a child shares with his parents. तो ये जो स्टोरी है उस प्रेम के बंधन के ऊपर प्रकाश डालती है, जो प्रेम का बंधन एक बच्चे और उसके माता-पिता के बारे में होता है। So students, this is all about the Hindi explanation of this story. I hope कि आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। Thank you, thanks for watching the video.